हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल Tim Ratan में। फ्रेंड, क्या आपके भी Pixellab एप्लीकेशन में फ़ॉन्ट ऐड नहीं हो रहे हैं? जब आप अपने Pixellab एप्लीकेशन में फ़ॉन्ट ऐड करने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पर आपको इस तरीके का ऑप्शन दिखाई देता है। और फ़ॉन्ट ऐड करने के लिए जब यहाँ पर आप इस फोल्डर पे क्लिक करते हैं और अपने फ़ोन के इंटरनल स्टोरेज में जाते हैं और यहाँ पर जब आप उस फोल्डर को ओपन करते हैं जिस फोल्डर में आपका फ़ॉन्ट स्टाइल है, तो उस फोल्डर को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपके सामने इस तरीके से ब्लैंक नज़र आता है और आपका फ़ॉन्ट स्टाइल आपके Pixellab एप्लीकेशन में ऐड नहीं हो पाता है। तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में आपका ये प्रॉब्लम 100% सॉल्व होने वाला है और आपके भी Pixellab एप्लीकेशन में इस तरीके से बहुत सारे फ़ॉन्ट स्टाइल ऐड हो जाएंगे। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपके मोबाइल में जो Pixellab एप्लीकेशन है उसे अनइंस्टॉल कर देना है, डिलीट कर देना है, क्योंकि उस Pixellab एप्लीकेशन में फ़ॉन्ट स्टाइल ऐड नहीं हो पाएगा। तो अपने मोबाइल से उस Pixellab एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देना है, डिलीट कर देना है। इसके बाद आपको मेरे TELEGRAM CHANNEL पे चले जाना है। मेरे TELEGRAM CHANNEL का लिंक यहाँ पर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप टेलीग्राम पर Tim Ratan लिख के सर्च करेंगे तो मेरा TELEGRAM CHANNEL यहाँ पर सबसे फर्स्ट में ही आ जाएगा। तो मेरे TELEGRAM CHANNEL को आपको ज्वाइन कर लेना है। इसके बाद मेरे TELEGRAM CHANNEL पर आपको एक एप्लीकेशन मिल जाएगा, उस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है और अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। इसके अलावा मेरे TELEGRAM CHANNEL पर आपको एक फ़ॉन्ट का जिप फाइल भी मिलेगा। इस जिप फाइल में बहुत सारे फ़ॉन्ट स्टाइल हैं, तो इस जिप फाइल को भी आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद अब आपको अपने फ़ोन के इंटरनल स्टोरेज में चले जाना है और यहाँ पर आपको उस फोल्डर को ओपन करना है जिस फोल्डर में आपने उस जिप फाइल को डाउनलोड किया हुआ है। तो उस फोल्डर को ओपन करने के बाद अब यहाँ पर आपको जिप फाइल को सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद थ्री डॉट पे क्लिक करना है और एक्सट्रैक्ट फाइल पे यहाँ पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपके सामने एक और फोल्डर इस तरीके से देखने को मिलेगा जो कि Tim Ratan लिखा हुआ है। तो इस तरीके का फोल्डर आपको एक और मिल जाएगा। इसके बाद आपने मेरे TELEGRAM CHANNEL से जो एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इंस्टॉल किया है उस एप्लीकेशन को, यानी कि उस Pixellab एप्लीकेशन को अब आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको टेक्स्ट को सेलेक्ट करना है और यहाँ पर नीचे के साइड ए वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको इस तरीके से धीरे-धीरे स्लाइड करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है ए बी का। यहाँ पर आपको ए बी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
इसके बाद अब यहाँ पर आपको ऊपर के साइड एक ऑप्शन मिलता है माई फ़ॉन्ट का, तो यहाँ पर आपको माई फ़ॉन्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे ऊपर के साइड कॉर्नर में यहाँ पर आपको इस फोल्डर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद अब यहाँ पर आपको अपने फ़ोन के इंटरनल स्टोरेज में आ जाना है और यहाँ पर आपको उस फोल्डर को ओपन करना है जिस फोल्डर में आपने उस जिप फाइल को एक्सट्रैक्ट किया हुआ है। तो उस फोल्डर को ओपन करने के बाद अब यहाँ पर Tim Ratan वाला जो फोल्डर है, यहाँ पर आपने जिस फोल्डर को एक्सट्रैक्ट किया था तो उस फोल्डर को अब यहाँ पर आपको ओपन कर लेना है। इसके बाद ओपन करने के बाद अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस तरीके से आपको बहुत सारे यहाँ पर फॉन्ट देखने को मिलेंगे। तो अब इन सभी फॉन्ट को आपको अपने Pixellab एप्लीकेशन में ऐड करना है। तो उसके लिए आपको यहाँ पर नीचे के साइड ऐड डायरेक्टरी पे क्लिक कर देना है। इसके बाद जितने भी फॉन्ट स्टाइल हैं ये सभी फॉन्ट स्टाइल यहाँ पर आपके Pixellab एप्लीकेशन में इस तरीके से ऐड हो जाएंगे। तो फ्रेंड, अगर आपके Pixellab एप्लीकेशन में फॉन्ट स्टाइल ऐड नहीं हो रहे हैं तो इस तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करके यहाँ पर आप अपने Pixellab एप्लीकेशन में इस तरीके से फॉन्ट स्टाइल ऐड कर पाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा, हेल्पफुल रहा होगा। तो वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने फ्रेंड एंड फैमिली में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और साथ ही हमारे youtube channel को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें।